नमस्कार साथियों मैं आपका दोस्त बिजनेस कोच डॉक्टर उज्वल पाटनी बोल रहा हूँ साथियों मैं आज एक ऐसे HIV पर एक ऐसे हेपाटाइटिस पर समझी एक ऐसी बीमारी पर केसी स्टेडी लेकर आया हूँ जो आपके घर के लगबग हर सदस्से को है जो मेरे घर के लगबग हर सदस्से को है और हिंदुस्तान की लगबग स्मार्ट फोन वाली आदी से ज़्यादा आदी को है तो इस बहुत बड़ी बिमारी का नाम जो HIV से ज़्यादा खतरनाख है उसका नाम है WhatsApp अब साथियों आगे बढ़ हूँ उसके पहले WhatsApp क्या है थोड़ा जान ले WhatsApp को बनाया था जैन कूम और ब्रायन एक्टन ने ये दोनों याहू के एंपलोईज थे एक्स एंपलोईज ओफ याहू मजए की बात ये थी ये दोनों जब फेस्बुक में नौकरी मांगने गए तो फेस्बुक ने इनको अयोग्य घोशित करके नौकरी देने से इंकार कर दिया 2014 में खुद फेस्बुक ने वाटसेप को 19 बिलियन डॉलर में खरीदा कितने में 19 बिलियन डॉलर जरजीरो लगा कि देख लेना कितना होता है और इसी के साथ फेस्बुक दुनिया के तीन सबसे बड़े प्लेटफार्म्स का और बन गया जिसका नाम फेस्बुक जिसका नाम इंस्टाग्राम और जिसका नाम वाटसेप है साथियों आज वाट्सेप के इस जनवरी के आकडों के हिसाब से देड़ बिलियन से जादा यूजर है जिसमें से एक बिलियन लोग लगबग हर दिन वाट्सेप पे आ रहे हैं और अचरच की बात है 65 से जादा भाशाओं में इस वक्त वाट्सेप चल रहा है अब साथियों क्या यही कहानी है कहानी यह कि वाटसेप ने ऐसा बवाल मचाया है कि 12 देशों ने तो वाटसेप को बेन कर दिया है चाइना ने कई बार WhatsApp को बेंड किया, ब्राजील ने कई बार WhatsApp को बेंड किया, दुनिया में सबसे ज़्यादा WhatsApp वीडियो कॉल करने वाला धेश इंडिया है, लेकिन क्या मैं ये सुनाने के लिए यां खड़ा हूँ, WhatsApp की सफलता की गाथा सुनाने आपके लिए खड़ा हूँ, नहीं मैं वाटसेब की सफलता की गाता नहीं सुनाने करा हूँ मैं ये बताने को खड़ा हूँ कि वाटसेब कैसे हमारा जीवन बरबात कर रहा है वाटसेब कैसे हमारी परसनल लाइफ खतम कर रहा है WhatsApp कैसे हमारी family values और culture को खतम कर रहा है WhatsApp कैसे हमारी productivity को खतम कर रहा है WhatsApp कैसे हमारे social thread को खतम कर रहा है साथियो आज सुबा अगबार में मैंने एक ख़बर पड़ी दिल्ली में एक व्यक्ति ने अपनी पत्नी की हत्या इसलिए कर दी क्योंकि वो राद दिन WhatsApp पर बिताती थी और घर के काम में बिलकुल ध्यान नहीं देती थी अपने पती पर बच्चों पर परिवार पर बिलकुल ध्यान नहीं देती थी पती ने बहुत बार समझाया नई समझ में आया हत्या हुए साथी अरब में एक व्यक्ति ने अपनी वाइफ को इसलिए डाइवोर्स दे दी क्योंकि वह बहुत ज़्यादा वाटसेप मेसेजेस करती थी और अपना मुबाइल एकसेस करने को नहीं देती थी इटली में 40% डाइवोर्स के पीछे 40% डाइवोर्स के पीछे किसी ना किसी तरीके से वाटसेप की इमेजेस वाटसेप के वीडियो या वाटसेप की इन्फोस का हाथ है दुनिया में अने एक जगा दंगे भड़कने के पीछे जो पैरिस का हमला हुआ जो स्टॉक होम का हमला हुआ अंत में यह पाया गया कि उनकी योजनाय वाटसेप पर बनी लेकिन यह तो सब बहुत दूर-दूर की बाते हैं साथियों आज हमारे देश में दो रेप हुए हैं कत्वा और नाव उन्होंने पूरे देश को हिला दिया हमारी अंतर आत्मा को जंजोड दिया कभी-कभी अपस सारे ट्रिगर फेक्टर लिस्ट में लिए जाएं तो उसमें वाटसेप एक ट्रिगर फेक्टर आएगा क्यों क्योंकि वाटसेप के माध्यम से घर-घर में अडल्ट्री घुज गई है इतने अडल्ट वीडियो वाटसेप पे सर्कुलेट होते हैं यूट्यूब पे तो वी कि कौन कौन सी साइट आपने देखी वाटसेट में कोई आपके सामने बैठके अपने मुबाइल पे क्या देख रहा है आप पता नहीं लगा सकते हैं आप जानकर आश्चर चकित हो जाएंगे मुझसे एक स्कूल की टीचर कह रही थी कि 90% क्लास फिफ्ट के अंदर के बच्चे अडल्ट वीडियो आज देख चुके होते हैं एक 15 साल के बच्चे का कोई ना कोई दोस्त 12 साल का होता है उसका कोई ना कोई दोस्त 10 साल का होता है और धीरे धीरे करते करते वो वीडियो उन तक पहुँच जाते हैं एक वीडियो एक किसी ना किसी के हाथ में मुबाइल रहता है मौले में, स्कूल में, कालोनी में, कोचिंग में, ट्यूशन में, वो अपने मुबाइल पे ऐसी चीज़े लोड करके लाता है और बाकी सब देखते हैं यदि इतनी कम उम्र में, इतना एक्सपोजर दे दें, लेकिन विजडम न दें, इतनी चीजों को एक्सपोज कर दें, लेकिन ये सहियम न दें, क्या चीज़ कब उप्योग करना है और क्या चीज़ कब उप्योग नहीं करना है तो गलत रहा भटकेगी हैं आज एक class 4th 5th की लड़की class 3rd 4th 5th का लड़का यदी 100% सेक्स के बारे में जानता है तो इस बात की पूरी संभावना है कि उसने वो वीडियो अपने पापा के मोबाइल पे देखे हो अपने चाचा के मोबाइल पे देखे हो आज भी अधिकांश लोग मोबाइल में लॉक लिया फिर बाद में आपने एक दो दिन हरकते वाच की आपको लगा नहीं देखा नहीं पूरी संभावना है उसने देख लिया उसने देख लिया मैं कई बच्चों से बहुत फ्री हो नियर एंडियर मैं उनसे अक्सर पूछता हूं आप आश्चर करेंगे उनमें से अधिक कहीं न कहीं तो जाके रिफ्लेक्ट होंगें तो पहली चीज कल्चर का बेता हाशा नुकसान सोसाइटी की वेल्यूस का खतम हो जाना सोशल ताना मना ध्वास्त हो जाना सेकेंड प्रोडक्टिविटी दिन भर लोग मोबाइल पे रहते हैं आप अधिकांश लोगों को जान कितनी अंतर आत्मा पे हाथ रखके पूछो कितनी देर बिजनेस के लिए मोबाइल चलाते हो और कितनी देर परसनल यूसेज के लिए साथ्यों वर्क प्लेस पे हर आदमी अपना अपना वाटसेप चालू रखता है दिन भर कई लोगों का तो सेकेंडों में दो नीला डंड कैसे हो जाता है मैं आज तक नहीं समझा हो बाकी कोई काम करते हैं कि अरे आप एक काम में यूद्यान लगा के रखें अचानक आपका एक वाटसेप आया आपने देखने के लिए उस काम से ध्यान अटाया आपका कंसेंट्रेशन डिप कर गया फिर बड़ी मुश्किल से एक रिसर्च आईए जिसमें कहा गया है कि 9-10 अवर्क प्लेस पर बैठने वाला व्यक्ति मेरे दोस्त साड़े तीन घंटे की प्रोड़क्टिविटी दे रहा है सिर्फ साड़े तीन घंटे की बोलने को कुरसी में इतनी देर बैठा है और इस लैक आप प्रोड़क्टिव सेंटर खोलना पड़ा क्योंकि academics नीचे चले गया है social detachment हो गया इस्तिती एक रात को एक परिवार बैठा है तो पिता के हाथ में उसका मोबाइल है माता के हाथ में उसका मोबाइल है बच्चे के हाथ में उसका मोबाइल है दादा के हाथ में उनका मोबाइल है सब के हाथ मे और क्या संसकार से बचेंगे तो साथियो वाट्सेप आज की डेट में सबसे बड़ा प्रोड़क्टिविटी की ला रहे हैं जितनी भी वी हॉस्वाइब्स हैं जब हस्वेंड वर्क पे चले जाते हैं और बच्चे स्कूल में चले आते हैं वो थोड़ा-मोडा काम से फ्री ह विता रही है इस वज़ा से एक्स्ट्रा मेराइटल रिलेशन्शिप पैदा हो रही है इस वज़ा से खुझ से डिस्टिस्वेक्शन पैदा हो रहा है इस वज़ा से पर्चेसिंग की प्रत्ति पैदा हो रही है इस वज़ा से अपने घर से अपने पती से अपनी साथ से वाटसेप वर्दान है कि वाटसेप वर्दान है कि अभिशाप है हम सब को सोचना पड़ेगा इसलिए हमारे लोगपरी प्रोग्राम एक्सिलेंस गुरुकुल व्याइप जैसे प्रोग्रामों में सबसे पहले हम लोगों से एडिक्शन डेलीट करवाते हैं आपको पता है व्याइप कि सबसे पहली हैबिट क्या है फिक्स सोचल मीडिया टाइम और हम लोग लोगों से कहते हैं 30 मिनिट इस दी बेस्ट पर डे टाइम फर सोचल मीडिया बहुत अडिक्ट होना है तो 60 मिनिट लेकिन नॉर्मल आदमी 3 गंटे 4 गंटे बिताता है एक दिन में 24 गंटे होते हैं 24 गंटे में आप 8-9 गंटे सोते हैं 2 गंटे नहाने दोने आनी इमर्जेंसियों में जाते हैं 11 गंटे एक गंटा तैयार वगेरा होने में 12 गंटा आदा एक गंटा कुछ और चीजों में मुश्किल से 9-10 गंटे का एफेक्टिव टाइम आपके बस बचता है उस 10 गंटे में 9 गंटे में दी 3 गंटे आपने वाटसेप और सोशल मीडिया को दे दिये तो हर 10 साल में आपने 3 साल दे दिये हर 30 साल में आपने 10 साल दे दिया मुटा मुटा एक तिहाई जीवन आपने उसमें खतम कर दिया जिससे आपका कोई ले ना देरा ने आज से कुछ साल पहले मैं इस खत्रे को भाब गया था हम लोग सुबह सुबह दस बजे सेशन लेने घुसते हैं गुरुकुल वगेरा फुल डेके होते हैं और रात को जब निकलते हैं तो क्या देखते हैं कोई न कोई हमको अपने गुरुप में जोड़ लेता है और शाम तक पास सो साथ सो हजार में से जमा हो जाते हैं आप मजाक समझ रहे हैं आप मुझे आके अपने गुरुप में जोड़ देंगे पूरा कच्रा मेरे मुबाइल में डाल देंगे और शाम को आप बोलेंगे पसंद निये तो कुट कर जाईए और मैं कुट करूँगा उसके बाद मैं कच्रा जाड़ते बैटूँ इसका मतलब आप मेरे घर में आके कच्रा फेक दीजे और चले जाईए और मैं उस कच्रे को जाड़ लगाऊ इसलिए मैंने सुप्रिम कोट में केस करने का निरणा लिया मैं दिल्ली में वकीलों से मिला उन्होंने मुझे सला दी कि सर पूरे डिपार्टमेंट्स को पहले भेजिए ये वाकई में बहुत बड़ी प्राबलम है हर डिपार्टमेंट से क्लियरेंस निकालते हैं कि कौन से रूल के तहत ये वाइलेशन हो रहा है मैंने हिंदुस्तान के हर सरकारी वभाग को लिखा आप अजरज कर जाएंगे एक भी विभाग ने इसका जवाब ने दिया कि कौन से रूल का वाइलेशन कर रहा है यदि वो मेरी निज्टा का उलंगन कर रहा है क्योंकि मेरे बिना पूछे कोई भी मुझे अपना मेंबर बना लेता है कैसे बना लेगा मेरा कोई personal time है की नहीं यदि एक दिन में 10 ग्रूप मेरे को मेंबर बनाते है और 2000 मेसेज मेरे दिन में आ जाते हैं तो यदि मेरे per minute की कोई value तो आप भरेंगे वो value तो साथियो पहली समस्या अडल्ट्री दूसरी समस्या लो प्रोडक्टिविटी तीसरी समस्या फैमिली वेल्यूस का खतम होना गलत एक्सपोजर की वज़े से अटामिक बॉम्ब है पूरी दुनिया अटामिक बॉम्ब पर बैठी है वाटसेप एक तरीके की सोशल ड्रिंकिंग है सोशल स्मोकिंग है जिसमें लोगों को पता भी नहीं चल रहा है और आप एक एडिक्शन के ऐसे सिकार हो रखे हैं कि यदि थोड़ी देर आपको वाटसे नहीं आया तो आप डेटा को ओन आफ करके देखते हैं कि नहीं देखते हैं सात्यों पहले हम फोन आने पर फोन उठाते थे अब नहीं आता तो फोन उठाते हैं एक वाटसेप देखने के लिए खोलते हैं और पचास ग्रूप देखते हैं और यह हाल फेसबुक का भी है ले अपने परिवार के यंग्स्टर्स का बच्चों का मोबाईल लगातार चेक करते रहें कि उनके वाट्सेप पे क्या आ जा रहा है और वो किस तरीके के गुरूप का हिस्सा है एक बार अपना डे ऑडिट करें और देखें आप खुद वाट्सेप पर कितनी देर बिता रहे हैं यदि कल्चर को बचाना है यदि अपनी प्रोडक्टीवीटी को बचाना है यदि अपनी सफलतों को बचाना है तो सोचल मीडिय का restricted usage हमको सिखना पड़ेगा साथियो यदि आप मेरी बात से सहमत हैं तो जरूर अपना कमेंट करें और ये भी लिखें आप खुद कितनी देर सोशल मीडिया और वाटसेप यूज़ करते हैं और आज इस वीडियो को सुनने के बाद आप कितनी देर यूज़ करने वाले हैं साथि साथ उन सारे परिवार के सदस्यों को जिनको मुबाइल का कीड़ा लगा हुआ है जो रात दिन ऐसे पड़े रहते हैं उन सब को ये वीडियो जरूर भेजें जिससे कि उनका मोबाइल का कीड़ा, मोबाइल का वायरस, मोबाइल का इंफेक्शन, सोफल, मीडिया का जो उन पर प्रभाव है, वो कम हो और वो अपने वैपार पे ध्यान दें, वो अपने वैवसाय पे ध्यान दें, वो अपने परसेंट देशों का WhatsApp usage इंडिया से कम है और इतनी बड़ी आवादी वाला देश यदि इसमें बिता देगा आधा दिन तो काम कप करेगा तो मैं आपसे कहना चाहता हूं इस वीडियो को इतना वायरल करिए जदि अब तक आपने अज्वल बाटनी चैनल को सब्सक्राइब नह नहीं दबाया है तो बेल बटन को तुरण दबाईए ताकि ऐसे वीडियो से आप वन्चित ना हो खूब कमेंट करिए और साथियो हम लोग बहुत दुरभागिस आलिए हम लोगों को क्या है सवतंतरता संग्राम लड़ने का मौका नहीं मिला तो आईए ये नया सवतंता सं आई किया था तब मैंने आपसे अर्ज किया था देश के सड़े गले एजुकेशन सिस्टम को बदलना है आज मैं आपसे अर्ज कर रहा हूं हर घर के हर महिला हर पुरुष बच्चे बड़े जवान बुड़े हर किसी को जो वाटसेप की विमारी लग गई है उनको हिला हिला के जंजोड जंजोड के सचेत करना है कि भाई इसके मालिक बने रहो गुलाम नहीं शुक्रिया धन्यवाद धन्यवाद धन्यक्यू